हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं SSC CPO SI भर्ती 2022 का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं। 4300 पदों पे जो है sub inspector in Delhi police and central arm police force में जो वैकेंसी निकाली गई है और अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो Notification को जारी कर दिया गया है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये Notification डाउनलोड हो जाता है और इसमें बताया गया है कि sub inspector in Delhi police and central arm police force examination 2022 और 10 अगस्त से 30 अगस्त तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम वो नवंबर 2022 में कंडक्ट करे जाएंगे। इसके साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं सैलरी के बारे में सबसे पहले बोला गया है, इसमें कौन होगा अप्लाई कर सकता है, तो मेल और फीमेल दोनों प्रकार के कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन बोला गया है वो बोला गया है कि आपका जो है ग्रेजुएट, आप जो है ग्रेजुएट यानी डिग्री जो है किसी भी विषय से किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपने कंप्लीट किया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। Citizen of India, citizen of Bhutan और सिटीजन ऑफ भूटान नेपाल के भी लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो एज होना चाहिए वो देख सकते हैं, बोला गया मिनिमम जो है 20 वर्ष, मैक्सिमम 25 वर्ष और अपर एज में भी छूट मिलेगा, जैसे कि एस सी एस टी को 5 साल, ओबीसी को 3 साल और बाकी एक्स सर्विसमैन को 3 साल यहाँ पे देख सकते हैं छूट दिया जा रहा है। तो ये सारी जानकारी फ्रेंड्स आप जो है Notification एक बार जरूर पढ़ेंगे और साथ ही साथ मैंने जो है ds helping forever dot com का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, वहां से भी आप शॉर्ट इन्फॉर्मेशन को पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हाइट भी देख सकते हैं कि आपकी हाइट क्या मांगी गई है, फिजिकल क्या रहता है, तो आप एक बार जरूर चेक करेंगे मेल और फीमेल के लिए। और यहीं से आपको Form Apply का भी लिंक मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है SSC की वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब यहाँ पे हम समझते हैं कि आपको फॉर्म को कैसे फिल करना है। तो देखिए आपने SSC का कहीं ना कहीं जरूर फॉर्म फिल किया होगा, जैसे वो SSC जीडी हो या मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस का पोस्ट आता हो या एलडीसी का पोस्ट आता हो या सीजीएल का पोस्ट आपने जरूर फॉर्म फिल किया होगा। तो कोई आपने जरूर फॉर्म फिल किया होगा SSC का, तो आप यहाँ पे उसी यूजर आईडी पासवर्ड से जो है आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं जो आपने पिछली बार कभी SSC का फॉर्म फिल किया होगा। तो अगर आप बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट्स हैं, नए कैंडिडेट्स हैं, अभी तक आप जो है SSC के पोर्टल पे कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, कभी फॉर्म नहीं फिल किए हैं, तो उस केस में आप यहाँ पे न्यू यूजर पे क्लिक करके जो है आप सबसे पहले अपना जो है एक यूजर क्रिएट करेंगे। यहाँ पे क्या करना है, आपको जानकारी को फिल करना है। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे तो आपको और डिटेल्स पूछा जाएगा, फिर आपको जो है रजिस्ट्रेशन कर लेनी है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से फ्रेंड्स आपको जो है आपके मेल पे जो है आईडी पासवर्ड चला जाता है। आईडी पासवर्ड को फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो आपको बोलेगा कि फॉरगेट करिए, तो आप जो है रीसेट करेंगे पासवर्ड को, फिर आप जो है लॉगिन हो जाएंगे।
तो फ्रेंड्स मेरे पास जो है एक ऑलरेडी रजिस्टर्ड यूजर है और हम उसी यूजर आईडी पासवर्ड से लॉगिन होके जो है फॉर्म को अप्लाई करके आपको बताते हैं, क्योंकि मोस्टली लोगों के पास जो है ऑलरेडी यूजर आईडी पासवर्ड पड़ा हुआ है। अगर मान लीजिए आप यूजर आईडी पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन इस पर क्लिक करेंगे, अपना राज्य का नाम चूज करेंगे, ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर दोनों में से कोई जो है आप लिखेंगे, सबमिट करेंगे तो ओटीपी वेरीफाई होगा, मेल या मोबाइल दोनों पे भी जाएगा, कोई एक आप ओटीपी को यहाँ लिखेंगे तो वेरीफाई हो जाएगा। फिर आपको जो है यूजर आईडी वहीं शो कर देगा, पासवर्ड बोलेगा बनाइए, तो आप क्या करेंगे, पासवर्ड जो है बना लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे जो है डायरेक्टली क्या करते हैं, एक मेरे पास यूजर नेम है, पासवर्ड है, हम उसको लॉगिन करते हैं। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे, आपका देखिए यहाँ पे डैशबोर्ड खुल जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी निकाली गई है उसका यहाँ पे डिटेल्स शो हो रहा है और नीचे में भी आपको देख सकते हैं काफी सारी वैकेंसी जो चल रही है वो भी यहाँ पे शो होता है और जिसका डेट भी खत्म हो चुका है वो भी यहाँ पे शो होता है। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि अभी तक आपने कितना जो फॉर्म फिल किया हुआ है तो यहाँ पे आप जो है एप्लीकेशन हिस्ट्री में जाके चेक कर सकते हैं। अगर आप रजिस्ट्रेशन में कुछ भी मॉडिफाई करना चाहते हैं, मान लीजिए आप जो है इंटरमीडिएट पे फॉर्म फिल किए थे SSC का कोई और अभी आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं, तो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन मॉडिफाई करके जो है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन आप जो है चेंज कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे ऑप्शन है, मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए एडिट करने का ऑप्शन मिलेगा, जो आप रजिस्ट्रेशन करते वक्त देते हैं वो जानकारी यहाँ पे आप एडिट करके सेव नेक्स्ट करके आप जो इसे इजीली मॉडिफाई कर सकते हैं, जो कि आप बहुत ही आसानी तरीके से कर सकते हैं इसको। अगर आप फॉर्म अप्लाई कर देंगे उसके बाद मॉडिफाई नहीं होगा रजिस्ट्रेशन, तो ध्यान दीजिएगा आप जो है रजिस्ट्रेशन मॉडिफाई करना चाहते हैं तो फॉर्म अप्लाई करने से पहले करना होगा। अब यहाँ पे देखिए आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, Notification का भी ऑप्शन मिलेगा, तो फॉर्म अप्लाई करने से पहले एक बार Notification को जरूर पढ़ लेंगे। तो चलिए अप्लाई पे क्लिक करेंगे, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा फ्रेंड्स। फोटो को लेकर आप लोगों को काफी ज्यादा मन में डाउट्स रहता है, पूरे गाइडलाइंस के साथ मैं आपको फॉर्म फिल करके बताऊंगा। अब यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आपको आएगा, इस तरह से आप पढ़ेंगे और यहाँ पे आपका जो भी रिसर्च करते वक्त जानकारी दिए थे वो यहाँ पे शो होता है। यहाँ पे आपको डायरेक्टली क्या करना है, नीचे आना है। यहाँ पे चौदह नंबर में आपको अब क्या करना है, देखिए यहाँ पे ये ओबीसी के लिए यहाँ पे जो है ये ऑप्शन खुल के आते हैं। मैं यहाँ पे एससी से फॉर्म आवेदन दे रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए ये डी हाईलाइट है। अगर आप ओबीसी से रहते तो यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन चूज करने का ऑप्शन आता। यस नो में आपको बताना पूछ रहा है कि do you belong to caste not included in central list of OBC. आप वैसे कास्ट से बिलोंग करते हैं जो जो है सेंट्रल लिस्ट में, सेंट्रल लिस्ट के जो ओबीसी कास्ट होते हैं उसमें जो है इंक्लूड नहीं है। अगर इस तरह के हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो यहाँ पे सिंपल नो कर देंगे। इसके वजह से पूछ रहा है कि do you belong to caste not include in central list of OBC but notified as OBC by the government of NCT Delhi. तो अगर आप इस तरह के हैं तो यस करेंगे, वरना यहाँ पे नो करेंगे। फिर पूछ रहा है कि are you departmental candidates of Delhi police. अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं दिल्ली पुलिस के तो यस करेंगे और अपनी जानकारी बताएंगे, नहीं है तो यहाँ पे नो करेंगे। इसके वजह से पूछ रहा है whether verify your departmental, फिर दोबारा पूछ रहा है तो यहीं यस करेंगे तो यस इसमें भी करना होगा, अगर यहाँ नो करते हैं तो यहाँ पे भी नो करना होगा, यानी दो बार पूछ रहा है जानकारी को। फिर यहाँ पे are you national cadre, आपके पास एनसीसी है तो यस करें वरना नो करें।
उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि टाइप ऑफ एनसीसी सर्टिफिकेट, अगर आप टाइप एनसीसी बताते हो तो अपना सर्टिफिकेट का टाइप बताना होता। फिर पूछ रहा है डू यू पोजेस डिग्री या post graduation diploma awarded by Rashtriya Raksha university, RRU से अगर आपने डिग्री किया हुआ है या पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है तो यस करेंगे, नहीं किए हैं वहां से तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। ये डी हाईलाइट हो गया। अब आपको जो है एग्जाम सेंटर की प्रेफरेंस देनी है कि आप अपना एग्जाम सेंटर कहाँ रखना चाहते हैं, तो जहाँ आपको नियरेस्ट लगे उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे चूज कर लिया। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप एक्स सर्विस मैन हैं, आर्म फोर्स में ऑलरेडी सर्विंग है या एक्स सर्विस मैन है, अगर हैं तो यस करेंगे और ये सारी जानकारी आपको बताना होता, नहीं तो यहाँ पे नो कर देंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए ये सब जो है, अ, डी हाईलाइट है। अब यहाँ पे आपको नीचे आनी है, ये सब आपको अब आ जाना है एज रिलैक्सेशन में। आयु में छूट अगर आपको चाहिए, मान लीजिए आपकी उम्र जो है, अ, नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग ज़्यादा हो गया है, तो अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो यहाँ पे आप उम्र के छूट में दावा कर सकते हैं। जैसे आपका मान लीजिए 25 वर्ष है और वही आप उम्र ज़्यादा हो चुका है, एस सी एस टी से है तो 5 साल का छूट ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जो है यस करना होगा और यहाँ पे जो है आप S C S T choose करना होगा। अगर आपकी उम्र नॉर्मल है अकॉर्डिंग टू नोटिफिकेशन तो आप यहाँ पे सिंपल नो कर देंगे। फिर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपसे पूछा जा रहा है कि आप ग्रेजुएशन जो है आ, किए हैं तो कौन सा किए हैं, बीए है या बीए ऑनर्स है या बीकॉम है या बीएससी है या बीएससी ऑनर्स है या BED है, जो भी आपने किया हुआ है वो आप यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड, सिंपल चूज करेंगे। फिर detail of qualifying educational qualification, अब यहाँ पे ग्रेजुएशन आपको यहाँ पे चूज करना। अगर मान लीजिए ग्रेजुएशन के जगह पे आपने बीटेक किया या इसके इक्विवेलेंट में कोई कोर्स किए हुए हैं तो इक्विवेलेंट वाला ये चूज करेंगे, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे ये चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो है आपका जो है स्टेटस क्या है, आप पास हैं या अपीयरिंग है, तो यहाँ पे पास चूज करेंगे। पासिंग यहाँ बताएंगे कि आप जो है ग्रेजुएशन कब पास आउट किए थे। उसके बाद यहाँ पे यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम, सॉरी यहाँ पे पूछ रहा है स्टेट ऑफ बोर्ड या यूनिवर्सिटी, आप कौन से राज्य के यूनिवर्सिटी से पढ़ाई किए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे राज्य चूज करेंगे कि हाँ आप इस राज्य से पढ़ाई किए हुए हैं। फिर आपका नेम ऑफ द बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम खुल के आ जाएगा। जितने भी यूनिवर्सिटी है यहाँ पे आपको देखिए खुल के आ रहा है। आप यहाँ पे क्या करेंगे, चूज करेंगे कि आप जो है जिस भी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है, नहीं अगर इसमें मैच होता है आपका नहीं मिलता है, फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं तो आप अदर भी चूज कर लेंगे। अगर मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश से ग्रेजुएशन किए तो उत्तर प्रदेश यहाँ चूज करेंगे, बिहार से किए तो बिहार चूज करेंगे। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है बताना है कि हाँ मैं यहाँ से जो ग्रेजुएशन किया हूँ और ये यूनिवर्सिटी का नाम है। फिर रोल नंबर, परसेंटेज है तो परसेंटेज, परसेंटेज नहीं है तो सीजीपी आप यहाँ पे देंगे तो ये डी हाईलाइट हो जाएगा। अगर आप परसेंटेज यहाँ फीड कर देंगे तो ये देखिए सीजीपीए जो है डिसेबल हो जाएगा, हो गया। यहाँ पे रोल नंबर अपना जो है बता देंगे। उसको से पूछ रहा है do you want to make your personal information avail, ये नो कर देंगे। फिर आपको नीचे आनी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको जो अपना फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करनी है, तो फोटोग्राफ आपको ध्यान रहे 10 मई 2022 के बाद जो है फोटो आपको लेना है, मतलब खिंचवानी है और अपलोड करनी है। उसके पुराना आप फोटो अपलोड करेंगे तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको जो है ये चीज़ जो है 29 नंबर में डिक्लेरेशन करना है कि हाँ आपने जो है 10 मई 2022 वाला ही फोटो अपलोड कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले क्या था कि आपको नीचे में डेट नाम लिखना होता था, अब ऐसा कुछ नहीं है। आप बस क्या करेंगे, सिंपल जिस तरह से आप फोटो खिंचवाते हैं व्हाइट बैकग्राउंड या ब्लू बैकग्राउंड, वो सिंपल फोटोग्राफ यहाँ पे क्या करेंगे अपलोड करेंगे। 20 से 50 के भी होनी चाहिए। और यहाँ पे बस डिक्लेयर ये कर देना है कि हाँ आपने फोटो जो है 10 मई 2022 के बाद का जो है अपलोड कर रहे हैं, तो यहाँ पे यस कर देंगे। और यहाँ पे सिग्नेचर जिस तरह से अपलोड करते हैं हिंदी में या इंग्लिश में, वो सिग्नेचर आप सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे 10 से 20 के के बीच चूज कर लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे एग्री करेंगे, इस कैप्चा कोड को यहाँ भरेंगे और यहाँ पे प्रीव्यू करेंगे। जैसे आप यहाँ पे प्रीव्यू करेंगे, यहाँ पे आपको प्रीव्यू खुल के आ जाता है। एक बार अच्छे से वेरीफाई करेंगे सभी चीज़ों को, जो भी आपने जानकारी दिया सब चीज़ सही भरा है। फिर आपको यहाँ पे नीचे आनी है, यहाँ पे आपको अगर मॉडिफाई करना है तो मॉडिफाई का ऑप्शन मिलेगा, आप मॉडिफाई कर सकते हैं। नहीं मॉडिफाई करना है तो सिंपल सबमिट करेंगे। सबमिट करते हैं बोल रहा है you can't edit after final submission, आपको ओके करना है। ओके करते ही आपका फॉर्म देखिए रिसीव्ड हो जाएगा। और यहाँ पे ये चीज़ काफी लोगों का कमेंट आता है कि कंटेंट नॉट वेरीफाइड, तो इससे आपको कोई मतलब नहीं है फ्रेंड्स, ये आपका फाइनल सबमिट हो चुका है। ये जो है कंटेंट नॉट वेरीफाइड, अब ये SSC वालों का काम है कि आपका कंटेंट को वेरीफाई करें और आपका फॉर्म को जो है वो लोग चेक करें। तो आपको अब कोई मतलब नहीं है, बस आप यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करेंगे, आपका प्रिंट आउट हो जाएगा। वही अगर मान लीजिए आप ओबीसी से आते या जनरल से आते तो आपको यहाँ पे सौ रुपये का एप्लीकेशन फी देना होता, फिर आप जो है यहाँ पे जो है फाइनल प्रिंट आउट निकालते। तो इस तरह से आप जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल के अपने पास हार्ड कॉपी रख लेंगे और आपको ओके कर देना है। अगर मान लीजिए आप जनरल ओबीसी से आते, आपने पेमेंट कर दिया और आपका पैसा कट गया, कोई मिस्टेक हो गया या एरर आ गया, तो उस तरह से आप डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट का बटन मिलेगा, यहाँ से पेमेंट को वेरिफिकेशन कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको चेक करना है पेमेंट का स्टेटस, तो यहाँ से देखिए पेमेंट का स्टेटस का ऑप्शन है, यहाँ से आप चेक कर लेंगे। एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना है तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा कि आपने जो है सब चीज़ कंप्लीट कर लिया हुआ है। देख रहे हैं यहाँ पे सारा चीज़ कंप्लीट है और यहाँ पे दिखा रहा है एप्लीकेशन रिसीव्ड, तो आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। ये कंटेंट नॉट वेरीफाइड, इस पे ध्यान नहीं देना है। ये अब SSC वालों का काम है कि आपके कंटेंट को वेरीफाई करेंगे और फिर वो जो है आपका Admit Card जारी करेंगे, एप्लीकेशन स्टेटस जारी करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप देख सकते हैं, आप जो है Delhi police sub inspector and central arm police force में जो वैकेंसी निकाली गई है वो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आप एक बार Notification को जरूर पढ़ लेंगे Form Apply करने से पहले, ताकि और भी आपको जानकारी मिल सके। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।